हेलो फ्रेंड्स एंड welcome दोस्तों, Vishesh Gyan के वीडियो सेशन में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों मैं आपके समक्ष फिर से उपस्थित हूं एक नए वीडियो के साथ, जिस वीडियो का जो टॉपिक है वो रीडिंग स्किल से रिलेटेड है। और ये रीडिंग स्किल सीरीज जो वीडियोज में है उनका जो Part-6 video है और इसका टॉपिक है Tips for Effective Reading, यानी कि इफेक्टिव रीडिंग के लिए क्या टिप्स है, क्या टेक्निक्स है। वो जो 10 टिप्स है जो मैं इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूँ, जो आपको रीडिंग स्किल को इम्प्रूव करने में काफ़ी ही मददगार होगा। तो दोस्तों आइए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको फिर एक बार रिमाइंड करा देना चाहते हैं कि जो हमारा रीडिंग स्किल का जो videos है एक सीरीज में है, जिसमें हर कंसेप्ट को एक दूसरे से लिंक करके मैंने एक्सप्लेन किया है और वीडियो अपलोड किया है, ताकि अगर आप पिछले वीडियो यानी प्रीवियस वीडियो 5 वीडियो में नहीं देखे हैं तो कृपया उनको देखिए और अपने कंसेप्ट को लिंक करके अच्छे से समझने का कोशिश कीजिए। और आगे आगे आपको अच्छे से समझ में तभी आएगा जो पीछे की चीज़ों को आप क्लियर कर रहे हैं। तो दोस्तों आइए हम स्टार्ट करते हैं tips for effective reading. Tips for effective reading यानी कि क्या टिप्स हो सकते हैं, क्या तरीके हो सकते हैं, क्या टेक्निक्स हो सकते हैं, क्या मेथड हो सकते हैं जिसको अप्लाई करके आप रीडिंग स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। ताकि हम इससे पहले कि इफेक्टिव रीडिंग के बारे जो टिप्स के बारे में डिस्कस करें, पहले मैं आपको फिर से एक बार रिमाइंड करा देना चाहता हूँ रीडिंग का मतलब क्या है। रीडिंग का मतलब क्या है? Enabling us to get a message, हमको इनेबल करता है कैसे मैसेज को हम पाएँ। उसके बाद रिकॉग्नाइजिंग द रिटन वर्ड्स, जो रिटन वर्ड्स हैं, सिंबल्स हैं, सेंटेंस है, वर्ड्स हैं, उनको कैसे समझना है, कैसे रिकॉग्नाइज करना है। अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग, मीनिंग को समझना है। और फिर grasping information from text. Text का मतलब क्या, यानी कंप्रहेंशन क्या है, क्या इंफॉर्मेशन देना चाहता है, क्या सार है उस लाइन का, उसको हम सबको हमको समझने में मदद करता है। तो ये दोस्तों रहा रीडिंग का मतलब। अब आप बात करते हैं टिप्स की, इफेक्टिव रीडिंग के लिए क्या क्या टिप्स हमको यूज करना चाहिए, क्या टेक्निक्स हैं, क्या मेथड्स हैं, क्या तौर तरीके हैं जिसको अपना सकते हैं। और 10 तरीके 10 टिप्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, जो आप ध्यान से देखिए और इसको समझिए और इसको अप्लाई कीजिए। पहला cultivate positive attitude. Cultivate positive attitude का मतलब माइंडसेट से मतलब है आपको रीडिंग करना है, आपको ये समझना है कि हमारा रीडिंग क्यों जरूरी है, रीडिंग से क्या फ़ायदा है। बोला जाता है कि लीडर्स आर रीडर्स, जो लीडर्स हैं वो रीडर्स होते हैं। तो इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा, एक एटीट्यूड डेवलप करना पड़ेगा कि नहीं मुझे पढ़ना है, पढ़ने का इंपॉर्टेंस हमारे लाइफ में बहुत है, हमें रीडिंग करनी चाहिए। तो यह कल्टीवेट पॉजिटिव एटीट्यूड, यानी पॉजिटिव एटीट्यूड को डेवलप करिए। दूसरा है विजन टेस्ट। विजन टेस्ट करा लीजिए, कुछ प्रॉब्लम है तो उसका आप देखिए उसका क्या है, उसका इम्प्रूव प्रोनाउंसिएशन। प्रोनाउंसिएशन का मतलब है कि आपको हर जो रीडिंग करने जा रहे हैं उसके प्रोनाउंसिएशन को इम्प्रूव कीजिए, तीसरा टिप्स है। चौथा है रीड रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन, जिसमें आपको इंटरेस्ट है, जो चीज़ आप जानना चाहते हैं कोशिश कीजिए कि पहले उसके इन्फॉर्मेशन को लीजिए। ये आपको इफेक्टिव रीडिंग का चौथा नंबर है जो टिप्स है। पांचवा है मेंटेन द रीडिंग रेट, यानी कि स्पीड रीडिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो ये डिसाइड करता है कि आप रीडिंग तो आप करते हैं लेकिन वो आप उसको कैसे कम समय में अच्छे से चीज़ों को पढ़ना, ज़्यादा पढ़ना, ये आपके किस पे डिपेंड करेगा, आपके स्पीडिंग स्पीड पे डिपेंड करेगा। जो आप किस स्पीड से पर, जो पर मिनट कितना वर्ड्स आप पढ़ पाते हैं कंप्रिहेंशन के साथ, वो, वो एक मेंटेन करना पड़ेगा, स्टैंडर्ड रेट है। जैसे देखिए 2019 19 का जो रिसर्च है जो बताता है कि जो हम नॉन फिक्शन जो बुक पढ़ते हैं उसमें क्या होता है, ये हमारा जो जनरल जो स्पीड होता है, जो एवरेज स्पीड की हम बात करें 175 टू 300 वर्ड्स पर मिनट है, और फिक्शन की बात करें तो 200 से 320 वर्ड्स पर मिनट है। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो 175 और 300 है इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर हैं। मान लीजिए कि आप किस जो पढ़ रहे हैं उसका लैंग्वेज क्या है, किस भाषा में आप रीडिंग कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मान लीजिए आपका जो नेटिव जो लैंग्वेज है आपका, जैसे हिंदी में आप कंफर्टेबल हैं तो उसकी हिंदी जो रीडिंग स्पीड होगी वो स्वाभाविक है कि दूसरी भाषा से अच्छा होगी। कोई इंग्लिश में कंफर्टेबल तो इंग्लिश रीडिंग जो स्पीड होगा वो अच्छा होगा। तो एक ये है, तो ये जो स्पीड है ये उस तरह माना गया है कि आपको भाषा अच्छे से आती है तब आपका रीडिंग स्पीड क्या होना चाहिए। नॉन फिक्शन के लिए 175 टू 300 और टू फिक्शन बुक्स के लिए आपको 200 से 320 वर्ड्स पर मिनट। अब एक ये भी है रिसर्च है कि अगर आपका रीडिंग स्पीड के साथ, जिस स्पीड के साथ आप पढ़ते हैं और उसमें कंप्रहेंशन यानी समझ, कितना चीज़ पढ़ने के साथ साथ आप समझ रहे हैं बातों को नहीं, क्या लिखा है, उसका मीनिंग क्या है, उसका इन्फॉर्मेशन क्या देना चाहता है। अगर आपका एवरेज अगर 55% से ज़्यादा अगर समझते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, मोर देन जो 55% उसको हम एवरेज बोलते हैं। और आपका 60 से 65% है कंप्रहेंशन तो क्या है, वो डिसेंट है। अगर आपका एबव 70% है तो आप ऑसम है। ये इसको बोलते हैं कि 70% से ऊपर अगर कंप्रहेंशन के साथ आपकी स्पीड अच्छी है तो बेस्ट माना जाता है, वही अच्छा है। तो आपको एक रीडिंग स्पीड इंप्रूव करना है, उसको एक मेंटेन करना है, तभी आप Effective Reading कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपका स्पीड अच्छा नहीं है तो आपको Effective Reading करने में क्या है, आप कोई टेक्स्ट को जितना देर में पढ़ना चाहिए उससे ज़्यादा टाइम ले रहे हैं तो उसको Effective Reading नहीं बोल सकते हैं। तो इसलिए आपको एक रीडिंग स्पीड मेंटेन करना है। नेक्स्ट जो है हमारा जो टिप्स है वो है engage your sense by reading out loud. देखिए अगर आपको हर चीज़ को यूज करना है, आपको आंखों को कैसे यूज करना है, आपको ब्रेन को कैसे यूज करना है, आपको कान को कैसे यूज करना है, आपको जो बोलते हैं सब वोकलाइजेशन उसको कैसे कंट्रोल करना है ताकि आपको स्पीड रीडिंग कर सकें, अपने स्पीड को बढ़ा सकें। तो इसलिए हर जो आपके ऑर्गन्स, आपके जो सेंसेस उनको यूटिलाइज करना पड़ेगा। ये नेक्स्ट टिप्स है। उसके बाद अगर हम बात करें तो mark what is important while reading. अगर आप जो पढ़ते हैं तो पढ़ने का मतलब क्या है, जब उसको अप्लाई नहीं कीजिए, जब आप उसे समझिए नहीं, उससे आपको नॉलेज नहीं हुआ, आपको ज्ञान नहीं हुआ, कुछ सीखे नहीं, तो पढ़ने का मतलब नहीं है। तो इसलिए क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ों को रीड कीजिए, उनको मार्क कीजिए, उनको नोट कीजिए। और जो नेक्स्ट है वो है explain what you read. Best तरीका होता है इस आपको समझने का। जैसे मान लीजिए कि हमारे मेमोरी का दो पहलू, एक स्टोरेज होता है, एक रिकॉलिंग होता है। तो वही है कि अगर आप किसी चीज टॉपिक को पढ़ें तो उसको उसको एक्सप्लेन कीजिए, चाहे उसका माइंड मैप तैयार कीजिए, उसको रिवाइज कीजिए, तभी जाकर उसको हम Effective Reading बोलेंगे और तभी हम ये बोल सकते हैं कि आपने टॉपिक को अच्छे से समझा। उसके बाद ये refer table and illustration and appendix, ये आपको विजुअलाइजेशन के लिए टेबल्स, इलस्ट्रेशन, अपेंडिक्स, पिक्चर्स के माध्यम से थोड़ा सा उसको फॉलो कीजिए, तब आप Effective Reading कर सकते हैं, अच्छे से रीडिंग कर सकते हैं। और जो लास्ट है pay attention to the summary and conclusion. जो सार है, जो कंक्लूजन है, जो जिस्ट है, जो टेक वेज है, जो लास्ट में जो होता है कि फाइनली इसका समरी क्या है, क्या है इसका सार है, उसको थोड़ा उस पर अटेंशन दीजिए, उसको समझिए। तो दोस्तों मैंने इस video में जो टॉपिक डिस्कस किया, मैंने बताया कि Effective Reading के लिए क्या टिप्स होना चाहिए, किन किन पहलू पर हमको ध्यान देना है, वो 10 टिप्स मैंने इस video में डिस्कस किया, जिसके माध्यम से आप Effective Reading कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि जो मेरा video है Reading Skill का, ये आपको किसी न किसी फॉर्म में, चाहे आपके लर्निंग प्रोसेस में है या आपके ज्ञान के माध्यम से हम बोले, आपके जो इम्प्लीमेंटेशन के माध्यम से, आप सॉफ्ट स्किल इंप्रूवमेंट के माध्यम बोले, किसी न किसी फॉर्म में आपको कहीं ना कहीं अगर लाभदायक है, फायदेमंद लग रहा है, तो इसको दूसरे के साथ भी शेयर कीजिए। और हाँ, इस टॉपिक में कुछ पॉइंट अगर कवर नहीं हुआ है तो आप उसको, उसको आप कमेंट के माध्यम से सूचित कर सकते हैं, क्योंकि देखिए लर्निंग क्या है, लर्निंग एक म्यूचुअल प्रोसेस है। अगर एक दूसरे को आप आदान प्रदान करेंगे तो लर्निंग आपकी इंप्रूव होगी, इस बात को हमको ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये हमारा Reading Skill का जो video रहा, मैंने इसमें डिस्कस किया कि टिप्स के बारे में कैसे इफेक्टिव करना है आपको रीडिंग को। तो दोस्तों आपसे हम फिर मिलते हैं नए video में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए दोस्तों। Thank you दोस्तों, और मैं आशा करता हूं कि आपका आने वाला जो समय है आपके लिए बहुत ही लाभकारी और सुखमय होगा।